हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Sunny Sir के एक नए क्लास में। आज के क्लास जो है, जो क्लास टेंथ के मॉडल पेपर का जो जीव विज्ञान में क्वेश्चन था, उसी के दो नम, दो नंबर के क्वेश्चन को जो है सॉल्यूशन करवा रहे हैं। इससे पहले जो है फिजिक्स के करवा दिए हैं, केमिस्ट्री के करवा दिए हैं, ये जो है जीव विज्ञान के प्रश्न हैं। ठीक है, नहीं देखे हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ऐसा सब याद हो जाएगा आपको क्लास करते करते। देखिए कैसे, पहला प्रश्न पूछ ले है कि प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया क्लोरोप्लास्ट में ही क्यों होता है। क्लोरोप्लास्ट के हिंदी जो है हरित लवक होता है, ठीक है ना। तो प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण का होता है, तो जब पेड़ पौधे जो है सूर्य के प्रकाश द्वारा भोजन बनाते हैं, उसी क्रिया को जो है प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। लेकिन प्रश्न उन्हें पूछ ले है, प्रश्न पूछा है कि प्रकाश संश्लेषण क्लोरोप्लास्ट यानी कि हरित लवक में ही क्यों होता है। तो एक आंसर एकदम बउआ वाला है कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया क्लोरोप्लास्ट में ही इसलिए होता है क्योंकि क्लोरोप्लास्ट में ही जो है क्या होता है, क्लोरोफिल होता है। और क्लोरोफिल रहेगा तब तो होगा प्रकाश संश्लेषण। तो यही तो आंसर है कि प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया क्लोरोप्लास्ट में ही क्यों होता है, काहे कि ओकरा में जो है क्या होता है, क्लोरोफिल होता है। हो गया आंसर। नेक्स्ट है कि तंत्रिका तंत्र के कार्यों को बताएं। दुनिया के सबसे आसान प्रश्न पूछ ले हैं, तंत्रिका तंत्र के कार्यों को बताएं। तंत्रिका तंत्र के कार्य जो है, पहला कि मानव के समझने की क्षमता, मानव के सोचने की क्षमता, मानव जो है जो रिएक्शन करता है उसकी क्षमता, ये सभी जो है तंत्रिका तंत्र पे ही निर्भर करती हैं। अब कहेंगे कि सर तंत्रिका तंत्र होता क्या है, तो तंत्रिका तंत्र उसे कहते हैं जो मानव के सोचने, समझने और किसी कार्य को करने की जो मात्राएं होती हैं उसमें संतुलन बनाए रखता है, उसी को तंत्रिका तंत्र कहते हैं। जैसे कि दिमाग तंत्रिका तंत्र है, मेरुरज्जु जो है, जो हड्डियां होती है ना छोटी छोटी, वो भी जो है तंत्रिकाएं तंत्र ही हैं। उसके बाद जो है और आपको बताएं तो ये क्या बोलते हैं, मांसपेशियां, ये भी तंत्रिका तंत्र है। तो आपको जो है इसके बारे में जानकारी यही करना था, उतना नहीं लिखेला था। तंत्रिका तंत्र के कार्य का है तो ये बताना था। तो तंत्रिका तंत्र के कार्य है कि मनुष्य का सोचना, विचारना, सोचना मतलब कि सोचने समझने की शक्ति तंत्रिका तंत्र का कार्य है। दूसरा उस पर कैसे काम करना है, तंत्रिका तंत्र का ये भी कार्य है, है कि नहीं। तो ये सब काम है। नेक्स्ट है कि प्रतिवर्ती क्रिया क्या होता है। प्रतिवर्ती क्रिया, देखिए प्रतिवर्ती को जो है इंग्लिश में रिफ्लेक्शन बोलते हैं। रिफ्लेक्शन मतलब कि आप बॉल को दीवार पे मार रहे हैं और दीवार पर से बॉल टकरा के आपके पास वापस आ रहा है, उसको जो है प्रतिवर्ती हम बोल सकते हैं। लेकिन ये जीव विज्ञान में है, फिजिक्स के बात नहीं है, जीव विज्ञान में है। तो इसको क्या बोलेंगे जीव विज्ञान में कि प्रतिवर्ती क्रिया क्या है? तो प्रतिवर्ती क्रिया यानी कि जब हमारी तंत्रिका तंत्र कोई संदेश को सुनता है, फिर सुनने के बाद जो है पूरे शरीर में जो है मेरुरज्जु के द्वारा कोशिकाओं तक पहुंचाता है, और कोशिका जब रिएक्शन करता है उसको हम लोग करते हैं, कहते हैं प्रतिवर्ती प्रतिवर्ती क्रिया। जैसे फॉर एग्जांपल कि हमको जो है किसी ने पत्थर मारा, जैसे मानिए पत्थर मारा तो यहाँ पे लगा, तो यहाँ पे लगा तो महसूस किया, महसूस करके ये जगह जो है पूरे दिमाग, जैसे कि यहाँ पत्थर लगा तो ये जो है पहले संदेश जो है दिमाग तक पहुँचाया, दिमाग तक पहुँचाने के बाद दिमाग जो है अब काम करा कि हम भी जो है उसको पत्थर मारेंगे, तो जब हम उसको पत्थर मार रहे हैं ना तो वो कहलाएगा प्रतिवर्ती क्रिया। यानी कि जीव विज्ञान में यही होता है प्रतिक्रिया कि को जो हमारी तंत्रिका तंत्र है वो किसी संदेश को पहले जो है पहचानती है, फिर उसके बाद जो है मस्तिष्क तक पहुंचाती है, और मस्तिष्क जब इस पे रिएक्शन करता है यानी कि इस पे काम करता है, उसको जो है क्या बोलते हैं हम लोग, प्रतिवर्ती क्रिया बोलते हैं। दुनिया का आसान सबसे प्रश्न था, डीएनए अनुवांशिकता का आधार कैसे है बताइए। डीएनए मतलब आप सुने होंगे ना डीएनए, एक और खाली जो है आपसे यही तनी मनी आज रिक्वेस्ट है कि डीएनए का जो है ना आप फुल फॉर्म जो है लिख दीजिएगा कि क्या होता है, ठीक है, डीएनए का। बाकी बा, बाकी तो हम समझा ही देंगे आपको। डीएनए अनुवांशिकता का आधार है कैसे? अनुवांशिकता मतलब देखिएगा फिल्म उलिम में देखे होंगे कि कोनो खून करता है, नहीं खून नहीं, बाल बच्चा के जब जांच करला रहता है, खेत बंटवारा होता है, तो बाप कहता है कि नहीं हमर बेटा नहीं है, तो बेटा जो है डीएनए जांच करवाता है कि नहीं हमर बाप ये है, डीएनए है। कहे के मतलब कि अनुवांशिकता पीढ़ी दर पीढ़ी जो है जांचा जाता है, तो वो डीएनए से जांचा जाता है, लेकिन कैसे, क्यों, क्यों, यही प्रश्न है। डीएनए अनुवांशिकता का आधार है, कैसे आप जानेंगे? तो डीएनए अनुवांशिकता का आधार है क्योंकि डीएनए जो है सभी कोशिकाओं में पाया जाता है, पहला आधार, ठीक है ना। दूसरा है कि डीएनए जो है ना वो पीढ़ी दर पीढ़ी के बारे में जो है जानकारी देता है, इसीलिए जो है ये अनुवांशिकता का आधार है। आप नहीं समझे ना, फिर से समझाते हैं। डीएनए अनुवांशिकता का आधार कैसे है?
इसलिए है क्योंकि डीएनए शरीर के सभी कोशिकाओं में पाए जाते हैं। दूसरा, ये पीढ़ी दर पीढ़ी के बारे में जो है जानकारियाँ देती है, ठीक है। पांचवा प्रश्न है कि श्वसन और दहन में अंतर बताइए। श्वसन और दहन में, श्वसन का होता है तो सांस लेते हैं उस क्रिया को श्वसन कहते हैं। दहन का होता है तो किसी चीज, कोई चीज जब जलता है तो उसको दहन कहते हैं। अभी श्वसन जो है एक जैव प्रक्रम है जिसे हम लोग नियंत्रित कर सकते हैं। ये दहन जो है एक अजैव प्रक्रम है जिसको हम लोग नियंत्रित नहीं कर सकते हैं, ठीक है, यानी कि अनियंत्रित प्रक्रम है। पहला कि श्वसन जो है जैव प्रक्रम है जो नियंत्रित हो सकता है, ये दहन जो है अनियंत्रित जैव प्रक्रम है। दूसरा, श्वसन जो है धीरे धीरे होता है लेकिन दहन जो है तेजी के साथ होता है, ठीक है। सिक्स नंबर प्रश्न है कि ग्लाइकोलिसिस से आप क्या समझते हैं। चलिए बहुत बढ़िया प्रश्न है, ग्लाइकोलिसिस क्या है। ग्लाइकोलिसिस जो है जब हम लोग सांस लेते हैं तो उसका पहला जो अवस्था होता है उसी को ग्लाइकोलिसिस कहा जाता है। जैसे कि हम सांस ले रहे हैं तो जो पहला काम होगा सांस लेने में उसी को ग्लाइकोलोसि-, ग्लाइकोलिसिस कहते हैं। और ये क्या करता है तो ये जो है ग्लूकोज को बहुत छोटे छोटे टुकड़े में तोड़ता है। तो ग्लूकोज के एगो जो है परमाणु जो है वो पायरुटीन के दो गो अणु बनाते हैं आ उहे दो गो अणु से जो है ऊर्जा मिलता है, है कि नहीं। फिर से आप समझिए ग्लाइकोलिसिस क्या है। ग्लाइकोलिसिस जो है श्वसन का प्रथम अवस्था है जिसमें ग्लूकोज, ग्लूकोज जो अणु होते हैं ना वो टूटते हैं और दो गो पायरुटीन अणु का निर्माण करते हैं और यही पायरुटीन अणु से जो है ऊर्जाएं निकलती है, ऊर्जा मुक्त होती है। इसी क्रिया को जो है हम लोग ग्लाइकोलिसिस कह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि किन्हीं चार पादप हार्मोनों का नाम लिखें। अरे तरह के दुनिया के आसान प्रश्न में से एगो पूछ ले था, auxin, gibberellins, cytokinin, ethylene, oxalic, ये सभी जो हैं क्या हैं तो पादप हार्मोन है। पादप हार्मोन का होते हैं तो कोई पेड़ पौधा में जो है छोट तनी मुनी मात्रा में उपस्थित रहता है लेकिन उसके संतुलन को बनाए रखने का काम करता है, उसी को पादप हार्मोन कहते हैं। यानी कि वैसे रासायनिक पदार्थ जो पेड़ पौधों में बहुत कम मात्रा में उपस्थित रहते हैं लेकिन उनकर विकास में काफ़ी ज़्यादा योगदान देते हैं, उसी को जो है हम लोग जो है ना पादप हार्मोन बोलते हैं। For example auxin, gibberellin, gibberellins भी कहते हैं, जिब्रेलिक भी कहते हैं, एंड साइटोकाइनिन एंड इथाइलिन, ठीक है ना। नेक्स्ट है कि निम्नांकित के पूर्ण रूप लिखें। एक आई यू सी डी लिखा हुआ था और एक जो है ओ सी लिखा हुआ था। आई यू सी डी का जो है पूर्ण रूप कहने का मतलब कि full form, इंट्रा यूट्रीन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस क्या है? आई से जो है इंट्रा, यू से जो है यूट्रीन एंड सी से जो है कॉन्ट्रासेप्टिव एंड डी से डिवाइस। अब आपके मन में एक प्रश्न कि सर आईयूसीडी जो है क्या है? आईयूसीडी जो है एक प्रकार का यंत्र है। जब महिलाएं जो है अपने गर्भ गर्भ होती गर्भवती होती है और उसको जो है जब वो ऑपरेशन का नाम सुने हैं ना, जब उसको जो है ये बंद करवाना चाहती है तो महिलाओं के जो है गर्भाशय में एक मशीन लगा, मशीन नहीं प्लास्टिक और कॉपर का बना हुआ जो है एक यंत्र लगाया जाता है जो शुक्राणुओं और अणुओं को जो है मिलने से रोकता है, ठीक है ना, मिलने से रोकता है, उसी को जो है आईयूसीडी कहा जाता है। आईयूसीडी क्या है? तो आईयूसीडी जो है महिलाओं के गर्भाशय में लगाया जाता है, किस लिए? तो शुक्राणु और अणु जो है नहीं मिल पाए, यानी एक बच्चे का जो है निर्माण नहीं हो सके, इसलिए। नेक्स्ट प्रश्न है कि ओसी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ओरल कंट्रोसेप्टिव। अब ये क्या होता है? तो ये जो है दवाइयाँ होती है। दवाइयाँ किस लिए होती है? तो गर्भ निरोधक दवाई होती है। कहने का मतलब जो है ना कि बच्चे को जन्म नहीं देने का मन है अगर माताओं को करता है तो उन्हें जो है ओसी तरह के जो है दवाई दी जाती है। आप सुने होंगे जिनका ऑपरेशन जो है नहीं किया जाता है ना, उनको एक प्रकार की दवाई दी जाती है जिसका नाम होता है ओसी। तो ये जो है ये दो दवाइयाँ थी। अब ये जीव विज्ञान के जो है ना आठ प्रश्न बहुत ही सिंपल प्रश्न थे जिसको जो है हमारा तो बड़ी सिंपल लगा। और इसी तरह से जो है अब सोशोलॉजी के बारे में हम लोग सोचेंगे जिसे सामाजिक विज्ञान कहते हैं, वो भी जो है आपको हम पढ़ाएंगे और बहुत आसानी से समझाएंगे जिस प्रकार हमने जो है आपके विज्ञान के प्रश्नों का जो है सॉल्यूशन किया। ठीक है, वीडियो देखें, इसको शेयर कीजिए और वीडियो देखें उसके लिए धन्यवाद।